आज हम पढ़ने वाले हैं सहकारी अधिगम और इसके प्रमुख तत्व क्या क्या होते हैं, इनके बारे में बात करेंगे। इसके अलावा दोस्तों, समावेशी सहकारी अधिगम क्या होता है, उसके सिद्धांत क्या होते हैं, उसके तत्व क्या हैं, उनके बारे में आज चर्चा करेंगे। नमस्कार, जय हिंद, मैं हूँ सचिन मंसारे और बात करते हैं जैसे सहकारी अधिगम। तो सहकारी नाम से स्पष्ट है, सहधनकारी। सह का मतलब होता है साथ में और कारी का मतलब करने वाला। तो सहकारी अधिगम में छात्र क्या करते हैं दोस्तों, आपसी सहयोग से कार्य करते हैं और सामूहिक निर्णय लेते हैं, ग्रुप डिस्कशन होता है और और उनमें जो निर्णय लेने की क्षमता बढ़ती है और समूह के रूप में किसी शैक्षिक गतिविधि या प्रोजेक्ट को पूरा करके सीखते हैं। और सरकारी अधिगम जो है, सहकारी अधिगम, इसमें अंतः संबंध को मुख्य विशेषता सकारात्मक होती है और इसमें उद्देश्य जो होते हैं वह अंतः निर्भरता और व्यक्तिगत और बोल सकते हैं कि विश्वसनीयता के आधार पर होते हैं। सकारात्मक उद्देश्य अंतः निर्भरता समूह से यह मांग करती है कि समूह अच्छा है या बुरा, हर एक स्थिति में साथ रहेगा और छात्रों की दूसरे के सहयोग से, एक दूसरे के सहयोग से कार्य करके सीखने की योग्यता और उनके व्यक्तित्व संबंध बनाने और उन्हें स्थायी रखने की कुंजी मानी जाती है। तो दोस्तों, यहाँ पर हम देखें कि सहकारी अधिगम में छात्र क्या करते हैं, आपसी सहयोग से। जैसे कोई प्रोजेक्ट दे दिया जाता है, जैसे ई वेस्ट ग्लोबल वार्मिंग अभी ज़्यादा बढ़ रहा है, यानी इलेक्ट्रॉनिक कचरा ज़्यादा बढ़ रहा है। जैसे घर के हम देखते हैं कि ट्यूबलाइट, पंखे, मोबाइल, एसी और टीवी, ये सारी चीज़ें बहुत पुरानी जो ख़राब हो चुकी है, उनको घर में हम रखे रखे रखते हैं और वो ई ई वेस्टेज हो रहे हैं। तो यदि इसी पर यदि आप स्टूडेंट को बताया जाए कि आप एक प्रोजेक्ट बना सकते हैं और इस पर ये बताइए कि ई वेस्ट हमारे घर में कैसे नुकसान पहुंचाते हैं या इस पृथ्वी को कैसे नुकसान पहुंचाते हैं, तो सभी मिलकर क्या करेंगे कि सामूहिक रूप से एक दूसरे का सहयोग करेंगे, एक दूसरे का डिसीजन लेंगे और प्रोजेक्ट को पूरा करने की कोशिश करेंगे कि ड्रामा ही दे दिया तो ड्रामा या फिर पेंटिंग या किसी भी तरीके से बताना, लोगों के बीच में जागरूकता फैलाना कि ई वेस्ट यानी ई कचरे का उचित प्रबंधन करें। ये एक एग्जाम्पल हमने देखा। अब सहकारी अधिगम के कुछ तत्व हैं, उनके बारे में बात करें, जैसे कि सकारात्मक और सकारात्मकता की बात करें, अंतर्निर्भरता की बात करें। सकारात्मकता, अंतर्निर्भरता ऐसी स्थितियों को प्रोत्साहित करती है जिनमें छात्र यह समझ जाते हैं कि उनके कार्य समूह के कार्यों में सहायक होते हैं। उनके जितने भी कार्य हैं, सकारात्मकता और अंतर्निर्भरता ये होता है कि जो भी प्रोजेक्ट में काम कर रहे हैं तो उनका कहीं न कहीं उनका भी योगदान है और कार्यों में कोई भी प्रोजेक्ट का कार्य कर रहे हैं तो उनमें वो वे लोग भी सामूहिक रूप से सहायक होते हैं और समूह द्वारा किए गए कार्य उनके अपने कार्यों में सहायक होते हैं। इसमें छात्रों को यह बताया जाए कि उनकी सफलता या असफलता दूसरों की असफलता या सफलता पर निर्भर नहीं करती।
छात्रों को यह सिखाया जाना चाहिए कि समूह की सफलता के लिए संसाधनों का उपयोग हमें मिलजुल कर करना चाहिए। यही बात कही गई है। दूसरी बात है साक्षात्कार अंतःक्रिया। यह अंतरक्रिया ऐसे व्यक्तियों को देखने को मिलती है जो एक दूसरे को प्रभावशाली सहायता प्रदान करते हैं और वे साधनों का आदान प्रदान करते हैं, सूचनाओं का अच्छा प्रक्रियाकरण करते हैं, समूह के उद्देश्यों को प्राप्ति के लिए प्रयास करते हैं। और बात एक आती है सहकारी अधिगम में तत्व के अंतर्गत व्यक्तिगत उत्तरदायित्व। तो सहकारी अधिगम का तीसरा महत्वपूर्ण तत्व व्यक्तिगत उत्तरदायित्व होता है। छात्रों का मूल्यांकन करने पर हमें व्यक्तिगत ज़िम्मेदारी का ज्ञान होता है और अध्यापक इस बात का मूल्यांकन करता है कि समूह के कार्य में प्रत्येक छात्र कितना सहयोग कर रहा है। अध्यापक छात्र और समूह की क्या करता है, प्रतिपुष्टि भी प्रदान करता है, मतलब कि उसका फीडबैक भी देता है कि आप किस तरीके से काम कर रहे हैं। सहकारी अधिगम में हम अगला मतलब तत्व की बात करें तो अंतः व्यक्तिगत कौशल, ये जो होता है ये छात्रों के प्रयासों में उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए आपसी तालमेल पैदा करने के लिए छात्र को कार्य करने चाहिए। कौन कौन से कार्य करने चाहिए उसके ऊपर हम बात करें कि उन्हें एक दूसरे को जानना तथा समझना चाहिए और एक दूसरे पर भरोसा भी करना चाहिए। उन्हें एक दूसरे के साथ सही व उचित तरीकों से बातचीत करनी चाहिए। उन्हें एक दूसरे को विशेषतः विशिष्ट बच्चों को स्वीकार करना चाहिए कि भाई कौन विशेषतः विशिष्ट बच्चे, कौन कमज़ोर बच्चे हैं, उनके ऊपर भी ध्यान देना चाहिए। सहकारी अधिगम में हम अगला तत्व देखें तो समूह प्रक्रियाक्रम। समूह प्रक्रियाकरण में क्या होता है कि इनका जो उद्देश्य समूह के सदस्यों के उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए किए जाने वाले प्रयास जो होते हैं उनमें स्पष्टता प्रदान स्पष्टता प्रदान करता है, क्लियरिटी बताता है। इसके अलावा इसमें सुधार करना, अध्यापक कक्षा को छोटे छोटे समूहों में बांटकर सारी कक्षा को एक समान प्रक्रियाकरण प्रदान कर सकता है। वह यह भी सुनिश्चित कर सकता है कि सभी छात्रों में आपसी सहयोग से विषय वस्तु में निपुणता प्राप्त करने की भावना विकसित हो। आगे हम बात करें कि समावेशी सहकारी अधिगम के सिद्धांत क्या क्या होने चाहिए। तो सहकारी यानी समावेशी सहकारी अधिगम के सिद्धांत में जब हम बात करें तो जब देखा जाए तो जब शिक्षक इस बात का निर्णय ले ले कि वे अपनी कक्षाओं में औपचारिक सहकारी समूह पाठ लागू करना शुरू करेंगे तो उन्हें कई अन्य निर्णय भी लेने पड़ते हैं। जैसे शिक्षकों को यह निर्णय करना चाहिए कि वे अपनी कक्षाओं में सहकारी अधिगम कैसे शामिल करेंगे, वे समूह किस तरह बनाएँगे, वे सभी छात्रों को क्रियाशील भागीदारी को कैसे सुनिश्चित करेंगे और वे छात्रों के अधिगम का मूल्यांकन कैसे करेंगे। इसके अलावा दोस्तों, सहकारी अधिगम को अधिकतम प्रभावशीलता के लिए इसमें पूर्ण तालमेल और सहपाठी सहयोगी होने चाहिए। ऐसी कक्षाओं में जिनमें प्रतिद्वंद्वात्मक की भावना हो और सहकारी अधिगम प्रक्रिया को लागू करने से विपरीत परिणाम निकल सकते हैं।
छात्रों के लिए ऐसा सुरक्षित समुदाय उत्पन्न करने के लिए जिसमें सहकारी अधिगम, कक्षा के मूल्यों का औपचारिक भाव हो, समुदाय संबंधों, मतभेदों का मुक्त संचार और कक्षागत अभ्यासों पर ध्यान दिया जाना चाहिए। चौथा पॉइंट की बात करें समावेशी सहकारी अधिगम के सिद्धांत की तो कक्षा के प्रत्येक कार्य में संयोग, समुदाय और संबद्धता की भावना होनी चाहिए। ऐसे कक्षा समुदाय के सृजन के लिए जिसमें सभी छात्र सामान्य महसूस करें और एक दूसरे के अधिगम को सहयोग दे, शिक्षक को ऐसे सभी मामलों का प्रत्यक्ष रूप से सामना करना चाहिए जो कक्षा को प्रभावित करते हो।